Hello everyone, welcome to hpcompetitiveexams. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो Himachal Pradesh Public service commission की तरफ से एक रिक्रूटमेंट नोटिस जो है जारी किया गया है, जो कि है आपका Labour Welfare Officer के रिगार्डिंग। ठीक है, Himachal Pradesh Public service commission की तरफ से जो है Labour Welfare Officer की कुछ एक पोस्टें जो है निकाली गई है। ठीक है, क्या इनका क्राइटेरिया है, क्या एज लिमिट है, ठीक है, क्या प्रोसीजर है सिलेक्शन का, वो सबको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर हम यहाँ पे बात करें सबसे पहले क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन की, एप्लीकेशन जो है कब तक भरे जाएंगे, तो बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक जो है Labour Welfare Officer के जो पोस्टें हैं, ठीक है, जिसके लिए रिक्रूटमेंट निकला है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और ये सारा जो प्रोसीजर है ऑनलाइन ही होगा Himachal Pradesh Public service commission की वेबसाइट पे। ठीक है, डेट यहाँ पे देखिएगा पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को जो है ये नोटिस आया था। अगर हम यहाँ पे बात करें नंबर ऑफ वैकेंसी की, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है यहाँ पे बारह। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है यहाँ पे बारह वैकेंसी है, जिसमें अनरिजर्व की जो है आठ है, एससी ऑफ हिमाचल प्रदेश, ठीक है, एक है, ओबीसी की अगर हम बात करें उसकी भी एक है, ईडब्ल्यूएस की भी एक है, और एक्स सर्विसमैन अनरिजर्व्ड में जो है वो एक पोस्ट है। अगर हम यहाँ पे बात करें पे स्केल की, तो पे स्केल जो है इसका ग्रेड पे अगर हम बात करें पाँच हज़ार ग्रेड पे है। ठीक है, दस तीन सौ से चौंतीस आठ सौ, और ये गेस्टेड, ठीक है, गेस्टेड पोस्ट है class two, class two gazetted post है ये। तो इसके लिए आप अप्लाई करोगे सिर्फ और सिर्फ हमीरपुर बोर्ड की वेबसाइट से। ठीक है, और इसकी जो वैकेंसी है ये जो है इंक्रीज़ भी कर सकती है और डिक्रीज भी कर सकती है जैसा कमीशन चाहे। तो यहाँ पे देख लीजिएगा इस पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए जब भी आप इसके लिए अप्लाई करोगे। ठीक है, ऑनलाइन जो है अप्लाई किया जाएगा इसको, ऑनलाइन जो इनका पोर्टल है उसके थ्रू। ठीक है, यहाँ पे आपकी मैट्रिकुलेशन डिग्री की जो आपकी मार्कशीट्स है उसकी, ठीक है, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है उसका, अगर आपकी जो भी कैटेगरी है उसका सर्टिफिकेट चाहिए। ठीक है, बोनाफाइड ऑफ हिमाचल प्रदेश और E W S B P L other जो कैंडिडेट है, ठीक है, उनके लिए। अगर हम यहाँ पे बात करें अब टोटल पोस्टें जैसे मैंने बताया आपको कितनी है, बारह। Labour Welfare Officer post का नाम है और कौन से डिपार्टमेंट के अंदर है, तो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट के अंदर है। यहाँ पे इसका ग्रेड पे है पाँच हज़ार। और तो इसके एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, जो क्वालिफिकेशन मस्ट है इसके लिए, ठीक है, जो एसेंशियल में मांगी गई है, तो bachelor degree from recognised university within with minimum fifty percent marks. ठीक है, आपने जो है आपके पास अगर बैचलर डिग्री है किसी भी स्ट्रीम में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ एंड, ठीक है, यहाँ पे और नहीं है, एंड है यहाँ पे लगा हुआ, यानी साथ में उसके साथ आपके पास डिग्री है अगर एमबीए में, एच आर, एच आर या फाइनेंस में, या एम ए इन सोशियोलॉजी है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स, तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में और एमबीए अगर आपकी एचआर में है या फाइनेंस में है, या फिर अगर आपने इसके अलावा एमए कर रखी है सोशियोलॉजी में विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। अगर हम एज लिमिट की बात करें यहाँ पे, तो एज लिमिट जो जनरल कैटेगरी की है वो है अठारह से लेकर पैंतालीस साल। ठीक है, एज लिमिट कितनी है, अठारह से पैंतालीस साल, और ये काउंट होगी आपकी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को अगर आप अठारह साल के पूरे हो चुके हो जनरल कैटेगरी में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और जो एस सी एस टी है, अदर कैटेगरीज है, उनके लिए जो है जैसा हिमाचल गवर्नमेंट पाँच साल का एक्सटेंशन देती है उस तरीके से मिलेगा इसमें भी, ठीक है। आप इस नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, Himachal Pradesh public service commission की वेबसाइट पे ये आपको मिल जाएगी और साथ ही साथ हम टेलीग्राम ग्रुप में भी इसे दे देंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ पे देखा है पूरा प्रोसीजर किस तरीके से आप इसके लिए अप्लाई करोगे, ठीक है। जो फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं, जिनका अकाउंट नहीं है हमीरपुर आपका शिमला वेबसाइट के ऊपर। एग्जामिनेशन फ़ी की भी यहाँ पे बात करें तो जनरल कैटेगरी की जो फीस है वो है आपके यहाँ पे चार सौ, ठीक है। जनरल कैटेगरी की जो फीस है वो यहाँ पे कितनी है, चार सौ है। और अगर हम यहाँ पे S C S T O B C की बात करें तो उनकी फ़ीस जो है यहाँ पे वो दे रखी है सौ रुपया। और ex service man of Himachal Pradesh या फिर फीमेल कैंडिडेट की यहाँ पे कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। तो ये फीस का है। अगर हम यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट की बात करें तो फीस भी जो है ऑनलाइन ही दी जाएगी। और यहाँ पे देखिएगा एग्जामिनेशन सेंटर, जो एग्जामिनेशन सेंटर दिए गए हैं ये शिमला में, धर्मशाला में और मंडी में, ठीक है। तीन ही इसके एग्जामिनेशन सेंटर है। तो आपका एग्जाम होगा वो सिर्फ और सिर्फ तीन ही जगह पे होगा, मंडी में, धर्मशाला और शिमला, ठीक है। ये जो एग्जामिनेशन सेंटर है इसके। और अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस इसमें जो है पहले आपका प्री टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग जिसे हम बोलेंगे, ठीक है। और उसके बाद होगा आपका पर्सनल पर्सनैलिटी टेस्ट, ठीक है, पीटी। उसके बाद पीटी होगा, एक आपका प्री होगा, उसके बाद डायरेक्ट आपका पीटी होगा, ठीक है। तो जो आपका प्री होगा इस कितना हंड्रेड मार्क्स का आएगा, ठीक है। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, हंड्रेड मार्क्स का होगा, कंप्यूटर बेस्ड ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स होंगे, एक मार्क्स का जो है एक क्वेश्चन रहेगा, नेगेटिव मार्किंग भी है इसका। पूरा नोटिफिकेशन आप पढ़ लीजिएगा। अगर आप जो है क्वालिफाई कर रहे हो, आपको लग रहा है कि हाँ मैं इसके लिए सूटेबल हूँ, तो आप इसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा। सिलेबस जो है इसका दे रखा है यहाँ पे, सिलेबस देखिएगा यहाँ पे history, Indian culture, Indian polity, ठीक है, तीन मार्क्स थर्टी मार्क्स का ये है, ट्वेंटी मार्क्स के जो है जियोग्राफी, सोशियो इकोनॉमिक, ठीक है। उसके बाद बीस मार्क्स का जो है हिमाचल का भी है इसमें, ठीक है, हिमाचल से भी कुछ एक क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है दस मार्क्स का। और उसके बाद जो है पार्ट टू का जो सिलेबस है ये बीस मार्क्स का आएगा आपका। और एम बी ए, ठीक है, एच आर, और इसमें ऑप्शनल है, ठीक है, इसमें जो है आप खुद चूज़ कर सकते हो। The candidate will have to option part two for appropriate subject या टॉपिक, ठीक है, आप अपनी मर्जी से इसे चूज़ कर सकते हो। तो बीस मार्क्स का जो है ये आपका सेकंड होगा। तो इस तरीके से जो है इसका होगा। उसके बाद आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, जो भी इसमें क्वालिफाई कर पाएंगे। तो देख लीजिएगा, अगर आपको जो है लग रहा है कि आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे, ठीक है, आप आपके पास डिग्री है, एम बी ए कर रखी है आपने, तो आप इसके लिए अप्लाई कर लीजिएगा। अगर कोई आपको फर्दर कोई प्रॉब्लम आ रही है इसमें, ठीक है, तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा, जहाँ तक मुझसे हो पाएगा, ठीक है, मैं आपका जो भी इशू होगा उसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। Thank you for watching us, have a good day.